हेलो स्टूडेंट्स, आज के अपने इस वीडियो में हम पढ़ेंगे अपनी कक्षा ग्यारह का एक टॉपिक जिसको golgy body हम पढ़ रहे थे उसकी संरचना के बारे में, structure of golgy body. तो इससे पहले हमने अंतःप्रद्रव्यी जालिका पढ़ी थी और golgy body के फर्स्ट पार्ट में हमने golgy body की परिभाषा और उसके बारे में जो बेसिक बातें होती है उसकी संख्या, उपस्थिति और उसकी ध्रुवीयता के बारे में हमने चर्चा की थी। golgy body जैसे दो तरह के होते हैं, विसरित और स्थानिक, तो उसके बारे में हमने पढ़ा था। इस वीडियो में हम संरचना पढ़ते हैं। तो golgy body का निर्माण हम जानते हैं कि golgy body का निर्माण है वो मुख्यतः अंतःप्रद्रव्यी जालिका की जो चिकनी अंतःप्रद्रव्यी जालिका होती है उस एस ई आर के द्वारा होता है। तो अगर हम इसकी संरचना देखेंगे तो लगभग ही ये अंतःप्रद्रव्यी जालिका की तरह इसमें पार्ट्स पाए जाते हैं, लगभग संरचना उसी की तरह होती है। तो हम पहले इसकी संरचना देख लेते हैं। इसमें सबसे मुख्य जो संरचना होती है वो इसकी होती है, जैसे अंतःप्रद्रव्यी जालिका में थी सिस्टर्नी। ये सिस्टर्नी लंबी, चपटी और ऐसा की संरचनाएं होती है, इस तरह से लंबी, चपटी, ऐसा की संरचनाएं इस तरह से ये पाई जाती है। इनके अंदर एक खाली जगह होती है जिनको लुमेन कहते हैं, जैसे अंतःप्रद्रव्यी जालिका में भी लुमेन था। इस तरह से ये पाई जाती है। तो इनके अंदर एक गुहा है, ये लंबी, पतली, चपटी और ऐसा की संरचनाएं जिसको सिस्टर्नी कहेंगे हम, इसको कहेंगे ये है सिस्टर्नी, जो golgy body की मुख्य रचना होती है। इसके दोनों ओर के सिरे फूले हुए दिखाई देते हैं, यहाँ से वेसिकल वगैरह बनेंगे। तो पहले इसकी संरचना होगी सिस्टर्नी। इस सिस्टर्नी में है क्या कि इस एक तो इसके अंदर जैसे खाली जगह जिसको हम लुमेन कह रहे हैं, और इसके बीच में भी कुछ गैप होता है, जैसे गैप इनके बीच में दिख रहा है, तो इस गैप को कहते हैं इंटर सिस्टर्नी सिस्टर्न स्पेस या इंटर सिस्टर्नी स्पेस इसको अपन कहेंगे। अब इसमें क्या होता है कि दूसरी इसकी संरचना के रूप में हो सकती है। कुछ वैज्ञानिक मानते हैं कि ये जो सिस्टर्नी है ये नलिकानुमा संरचनाओं से जुड़ी हुई होती है, शाखित संरचनाओं से, नलिकानुमा शाखित संरचनाओं से जुड़ी हुई रहती है इस तरह से।
तो उनको कहेंगे हम, मतलब ये जो सिस्टर्नी है ये नलिका जैसी संरचना जुड़ी रहती है, तो उनको हम कहेंगे नलिकाएं, या हम कहते हैं ट्यूबल्स, जो अंतःप्रद्रव्यी जालिका में भी पाई जा रही थी। और इसके अलावा इसके अंदर इनके जो मुकुलन से बनेगी उनको हम कहेंगे पुटिकाएं। ये क्या बनेगी? ये पुटिकाएं बनेगी इनके मुकुलन से या इनके संकुचन से। तो ये होगी तीसरी इसकी संरचनाएं होगी पुटिकाएं, जो गोल गोल होगी, इनको हम कहेंगे वेसिकल्स। तो इस तरह का ये golgy body होगी जिसकी तीन संरचना अपन ले लेंगे, सिस्टर्नी, दूसरी नलिकाएं और तीसरी वेसिकल। कुछ इसमें वेसिकल छोटी होगी, कुछ इसके अंदर वेसिकल बड़ी बड़ी होगी, तो उनको हम बड़ी बड़ी होगी उनको अपन रिक्तिका या वैक्यूल कह देंगे। तो ये नेक्स्ट पढ़ेंगे अपन। इससे पीछे देखें हम देखते हैं यहाँ पर एस ई आर है, एस ई आर जिसके अंदर सिस्टर्नी, ट्यूबल्स और पुटिकाएँ होती है। यहाँ से पुटिकाएँ निकलती है और उन पुटिकाओं में भरा रहता है प्रोटीन। जैसे ये पुटिका है, इसके अंदर प्रोटीन भरा है, प्रोटीन युक्त, और ये इस तरह से यहाँ से चलकर प्रोटीन लेकर यहाँ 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 से चलकर आ रही है, ट्रांसपोर्ट होके आ रही है, और इस तरह से ये चलते चलते ये इसके पास आके जुड़ जाती है और ये प्रोटीन है वो इसके अंदर पहुंच जाता है golgy body के अंदर। तो इस तरह से ये इस प्रकार की बहुत सारी वेसिकल्स पहुंचती है और इसके साथ आकर अटैच हो जाती है, जुड़ जाती है, प्रोटीन इसके अंदर पहुंच जाती है। तो golgy body की इस तरह से हम देखें तो इसकी दो सतह हो गई। ये जो ई आर की तरफ वाली सतह है, इस सतह को हम कहेंगे सिस फेस, जो हमने पहले भी पढ़ा था सिस फेस। और चूंकि यहाँ पर देखिए बेसिक स्मूथ एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम से पुटिकाएं आकर या यहाँ से सिस्टर्नी के छोटे टुकड़े आकर वो यहाँ इसके साथ जुड़ते रहते हैं, इसके साथ जुड़ते रहते हैं और नए golgy body का निर्माण करते रहते हैं। इस कारण इसको फॉर्मिंग फेस भी कहेंगे। क्या कह देंगे इसको? फॉर्मिंग फेस। तो या तो इसको कह दो सिस फेस। सिस का मतलब होता है कि और ऐसा सिरा जो जो ई आर की ओर होता है, सिरा, इसका सिरा जो ई आर यानी इसकी जो सतह ई आर की तरफ होती है, ये जो सतह इसकी आर की तरफ है, इसको सिस फेस, सिस और ट्रांस दो शब्द होते हैं। सिस का मतलब होता है की ओर और ट्रांस का मतलब होता है दूसरी तरफ वाला सिरा। तो जाहिर सी बात है इस सिरे को हम कह देंगे, ये जो सिरा रहेगा इस सिरे को हम कह देंगे ट्रांसफेस। ट्रांसफेस, ये दोनों वर्ड अलग अलग है। ट्रांस का मतलब हो गया दूसरी ओर और सिस का मतलब हो गया की ओर। अब की ओर का मतलब है यहाँ पर ई आर से लेंगे तो ई आर की तरफ वाला जो सिरा होगा गोल्जी काय का, उसको सिस फेस कहेंगे। और इस सिरे पर क्या होता है, गोल्जी काय का निर्माण होता है, नए नए गोल्जी काय की सिस्टर्नी का निर्माण होता है। तो निर्माण कैसे हो रहा है, जो चिकनी अंतःप्रदेश जालिका है वहाँ से सिस्टर्नी या पुट्टिकाएँ आकर इस नए golgy body का निर्माण करती रहती है, यहाँ आकर अटैच होकर जुड़ जुड़ कर। इस कारण इसको फॉर्मिंग फेस भी कहते हैं। फॉर्मिंग का मतलब होगा निर्माण करना, ये इसको हम कहेंगे निर्मात्री सतह, इसको हम निर्मात्री सतह भी कह देंगे। क्योंकि अगर अभी इसकी आकृति देखें तो ये उत्तल की तरह होती है, तो इसको उत्तल फेस, उत्तल सतह, या इसको हम अंग्रेजी में कहेंगे कॉन्वेक्स फेस, कॉन कॉन्वेक्स फेस भी इसको कह देंगे। तो इसके तीन नाम हो गए, सिस फेस कह दो, सिस का मतलब हो गया ई आर की तरफ वाला, नए नए golgy body का फॉर्मेशन हो रहा है, निर्माण हो रहा है, इस कारण इसे फॉर्मिंग फेस है। और इसकी आकृति उत्तल सतह की तरह, इस कारण इसको उत्तल फेस भी कहते हैं। दूसरी तरफ वाले देखें तो ये जो ई आर के बिल्कुल दूसरी तरफ है उसको हम कहते हैं कि ट्रांसफेस। अब इस ट्रांसफेस में क्या होता है, यहाँ पर नई नई वेसिकल्स बनती है, ये नई वेसिकल बन रही है, नई वेसिकल्स बन रही है यहाँ पर नई नई, और ये कोशिका के दूस-, सभी दूसरे जगह पर चलती रहती है, जाती रहती है। इधर से आके जुड़ी और यहाँ से नई नई वेसिकल्स बनकर निकलती रहती है, पास आउट होती रहती है, डिलीवर होने लगती है यहाँ से। क्योंकि यहाँ से नई नई पुटिकाएँ मैच्योर होकर यहाँ से निकल रही है, इस कारण इसको मैच्योरिंग फेज भी बोलेंगे, मैच्योरिंग फेस। या अब इसकी सतह देखें तो ये एक अवतल रूपी सतह है, अवतल रूपी सतह, इस कारण इसको अवतल सतह या अंग्रेजी में कह देंगे कॉनकेव फेस, इसको कॉनकेव फेस भी कह देंगे। तो इस तरह से इसके नाम ये हो गए और इसके तीन नाम ये हो जाते हैं। तो ये एक golgy body की इस तरह से एक संरचना मैं आपको बता चुका हूँ कि इसकी दो सतह होगी, सिस और ट्रांस, या फॉर्मिंग और मैच्योरिंग, या कॉन्वेक्स और कॉनकेव। या इसको हम ये कह सकते हैं कि जो ई आर की तरफ होती है वो सिस होती है और दूसरी तरफ होती है वो ट्रांस होती है। सिस फेस से नई नई golgy body का निर्माण होता रहता है और यहाँ से पुटिकाएँ जुड़ती रहती है, सिस्टर्नें जुड़ती रहती है और मैच्योरिंग फेज से यहाँ से नई नई पुटिकाएँ निकल कर संस उस जिसके अंदर संशोधित, अभी जैसे प्रोटीन आया तो ये प्रोटीन इस सिस्टर्नी के अंदर चलेगा और इस तरह से प्रोटीन है ये सिस्टर्नी के अंदर संशोधित होने के लिए चलता रहेगा और लास्ट के अंदर जो नई पुटिका बनेगी उस नई पुटिका में संशोधित प्रोटीन बनकर कोशिका के निर्धारित स्थान पर जाने के लिए ये इसको यहाँ से छोड़ दिया जाएगा। तो ये एक ही अपने golgy body की स्ट्रक्चर होती है। बाकी इसमें आप देखेंगे तो इसमें देखो ये जो वैक्यूल्स बन, सॉरी वेसिकल्स बनती है, वेसिकल्स कई टाइप की होगी। जैसे ये जो वेसिकल्स आ रही है, इस वेसिकल्स को हम बोलेंगे ट्रांसपोर्ट, ट्रांसपोर्ट वेसिकल, क्योंकि ट्रांसपोर्ट होके आ रही है। अब जैसे यहाँ से जुड़ने लगेगी तो हम इनको कह देंगे ट्रांजिशनल, इसको कह देंगे ट्रांजिशनल, ट्रांजिशनल, ट्रांजिशन वेसिकल कह देंगे इनको, क्योंकि यहाँ से आके ट्रांजिट कर रही है, यहाँ से आकर इसको जुड़ रही है, यानी golgy body और ईआर के बीच ये पाई जाती है। ये जो वेसिकल होगी इनको, चूँकि ये नए संशोधित प्रोटीन को लेके जा रही है तो इनको अपन स्रावी वेसिकल्स बोल देंगे, और जो बड़ी बड़ी होगी उनको वैक्यूल्स या रिक्तिकाएँ बोल देंगे। और जब इनमें प्रोटीन भरा रहेगा तो इन्हीं को हम लाइसोसोम भी कह देते हैं। तो इसकी संरचना के देख लेते हैं अपन, इसके तीन पार्ट हो गए। तो फर्स्ट पार्ट हो गया इसका सिस्टर्नी, सिस्टर्नी इसका पार्ट अपन देख लेते हैं। तो सिस्टर्नी के अंदर है क्या, तो सिस्टर्नी में, इसके सिस्टर्नी में क्या है कि सिस्टर्नी चपटी लंबी तस तस्तरीनुमा रचनाएं हैं, तस्तरीनुमा रचनाएं होती है जो एक दूसरे से परस्पर सटी हुई होती है, मतलब एक दूसरे से क्लोज्ड क्लोजली ये जुड़ी होती है। ठीक है, हाँ, सिस्टर्नी, अभी हमने कहा सिस्टर्नी का ईआर की तरफ वाली सतह उत्तल होती है। हमने कहा कि ईआर की तरफ वाली सतह कैसी है, उत्तल टाइप की होती है, जिसे हमने क्या क्या कह दिया, सिस फेस, क्योंकि उत्तल है इसलिए हमने इनको कह दिया कॉन्वेक्स फेस। और नई नई वेसिकल्स यहाँ जुड़ती रहती है, नया नया golgy body बनता रहता है, इस कारण इसको हम फॉर्मिंग फेस भी कहते हैं। यहाँ से मतलब जब इस फेस पर क्या होगा कि जब एस ई आर से नई सिस्टर्नी या नई सिस्टर्नी बनती है तो ये सिस फेस की तरफ ही जुड़ती है। हमने कहा कि जब यहाँ से नई सिस्टर्नी बन रही है तो ये सिस फेस की तरफ ही जुड़ेगी। तो एक ही चीज़ मैं और बता दूँ, जैसे एस एस ई आर है वो तो ये बनाएगी आपकी पुटिकार जिसमें प्रोटीन होगा वो प्रोटीन बनाएगी आर ई आर, तो यहाँ पर आर ई आर प्रोटीन बनाएगी और ये पुट्टिका है वो एस एस ई आर निर्मित कर देगी। इसी तरह से अगर कोई नई पुट्टिका बनती है, जैसे आर ई आर से बनी प्रोटीन युक्त पुट्टिका भी सिस फेस से अटैच होती है या जुड़ती है, तो वहाँ से भी ये जुड़ जाएगी। दूसरी तरफ अपन देखते हैं कि ई आर ई आर से दूर कोशिका झिल्ली, इसको हम कहते हैं कोशिका झिल्ली की तरफ वाला सिस्टर्नी का या सिस्टर्नी की सतह किस तरह की है, अवतल प्रकार की होती है, अवतल प्रकार की होती है, जो अपने चित्र में देखा है, जिसे हमने क्या कहा, ट्रांसफेस या इसको मैच्योरिंग फेस, या हमने इसको कहा कॉनकेव फेस भी कहते हैं, कहते हैं। एक चीज़ और बता दूं मैं, एम फेस को शॉर्ट में आप मैच्योरिंग फेस को एम फेस भी कह सकते हो, और ए, हाँ एम फेस भी इसको, और सिस फेस को आप शॉर्ट में सिस सी फेस भी कह सकते हो। ये जो आपकी एम फेस है या ट्रांस फेस, ट्रांस फेस की ओर से ही स्रावी पुटिकाएं, ये हम, हम कहेंगे नई स्रावी पुटिकाएं व लाइसोसोम बनते हैं। मतलब ये जो ट्रांसफेस होगी दूसरी तरफ वाली, इसी से नई नई पुटिकाएं बनेंगी और लाइसोसोम निर्मित किए जाएंगे। तो ये इसमें इतना ही देखना है कि इसकी दो फेस होती है, सिस और ट्रांस। सिस से नई नई जो ई आर और एस ई आर से जो जुड़ती है उससे नई नई पुटिकाएं या सिस्टर्न जुड़ी रहती है, जुड़ती जाती है, नई नई golgy body का निर्माण होता रहता है। और ट्रांसफेस से फिर खुद golgy body नई नई वेसिकल्स का या लाइसोसोम का निर्माण करता रहता है। दूसरी इसकी रचना है नलिकाएं, नलिकाएं जिसको हम कह रहे हैं ट्यूबल्स। तो ये शाखित भाग है और कुछ वैज्ञानिक मानते हैं कि ये सिस्टर्नी के बीच बीच में पाया जाता है। शाखित भाग है, सिस्टर्नी, सिस्टर्नी से ही निकल, निकलती है, सिस्टर्नी से निकलती है। और इन ये पदार्थों के स्रावण का काम, स्रावण का कार्य करती है। बस ये ध्यान रखिए कि शाखित होती है, सिस्टर्नी से निकलती है या सिस्टर्नी से के बीच बीच में पाई जाती है और इसका मुख्य काम स्रावण है। तीसरी इसकी इम्पोर्टेंट जो संरचना है वो होती है पुटिकाएं। पुटिकाएं, ये जो पुटिकाएं हैं जिनको अपन वेसिकल्स कह रहे हैं, ये गोलाकार होती है, गोलाकार इसके अंदर पाई जाती है और इनमें अधिकतर में, अधिकांश में प्रोटीन भरा होता है, अधिकांश में प्रोटीन भरा होता है। ये है। इनका निर्माण क्या होता है? इनका निर्माण जो है, इनका निर्माण ऊपर हमने चित्र में देखा था, इनका निर्माण जो सिस्टर्नी है, सिस्टर्नी के मुकुलन से, मुकुलन का मतलब वहाँ पर एक बड उत्पन्न होता है या उसके संकुचन से, संकुचन से होता है। मतलब जैसे सिस्टर्नी है ये, तो इस सिस्टर्नी से क्या होगा कि इस सिस्टर्नी से या तो इसके ऊपर एक मुकुल पैदा होगा इस तरह से, और ये आगे फिर ये पुटिका बना लेगा, या इसके, इसके संकुचन से इस तरह से, इसके संकुचन से इस तरह से पुटिकाओं का निर्माण हो जाएगा। तो संकुचन से हो सकता है या इसके मुकुलन से पुटिकाओं का निर्माण हो जाता है। ये निम्न प्रकार की होती है, निम्न प्रकार की होती है। जो पुटिकाएँ होती है ना वो कई प्रकार की होती है। जैसे पहले अपन बात करते हैं जो पुटिकाएँ होती है वो होती है, जैसे अंग्रेजी में आपको बता देता हूँ मैं, ट्रांजिशन वेसिकल, वेसिकल। ये कहाँ पर थी? ये जो इसकी सिस्टर्नी है और जो एस ई आर थी उसके बीच में पाई जा रही है, बीच में पाई जाती है, बीच में पाई जाती है। ये सिस फेस, सिस फेस है, उससे सिस फेस की ओर जुड़ी, जुड़ती रहती है। सिस फेस मतलब उसके बीच में पाई जा रही है, और जो सिस फेस है चित्र में देखा था उसके साथ ये जुड़ रही थी, धीरे धीरे जुड़ती जुड़ रही थी। इस कारण इनको हम इन्हें ई आर व जो गोल्जी है की मध्यवर्ती रचना कहते हैं, यानी उनके बीच की रचना होती है। जैसे ये है जो हमने चित्र में देखा था इस तरह से ये रचना जैसे यहाँ जुड़ रही है तो ये इस सिस्टर्नी और ई आर के बीच की रचना हो गई है, मध्यवर्ती रचना हो गई। इनके ये इस स्पेस पर आकर जुड़ती रहती है और नए नए golgy body का निर्माण होता रहता है। दूसरी जो प्रमुख इस तरह की पुटिका होती है वो है, है हमारी स्रावी पुटिका, जिसको सिक्रेटरी वेसिकल बोलते हैं। स्रावी पुटिकाएं इनको कहेंगे सिक्रेटरी वेसिकल्स। तो ये सिक्रेटरी वेसिकल्स क्या होती है, इनका निर्माण, निर्माण जैसे हमने कहा था कि जो ट्रांसफेस है उस ट्रांसफेस से ये इनका निर्माण लगातार होता रहता है। तो ये जिसको हम कहेंगे कि ट्रांसफेस, या हमने ट्रांसफेस का एक नाम और रखा था मैच्योरिंग फेस, पर स्थित होती है। ट्रांस फेस या मैच्योरिंग फेस पर स्थित होती है। हम या हम कह सकते हैं कि इनका निर्माण ट्रांस फेस या मैच्योरिंग फेस के कारण से होता है और ये golgy body द्वारा स्रावित होती है। ये golgy body की सिस्टर्नी से बनती है, उनके सिस्टर्नी से ये बनेगी। इसमें कोई ना कोई पदार्थ भरा रहेगा, जैसे मुख्य रूप से इसमें भरा रहता है प्रोटीन, तो सबसे ज़्यादा इसके अंदर भरा रहता है प्रोटीन ही पाया जाएगा। और तीसरी जो हम कहते हैं वो है हमारी वैक्यूल या रिक्तिकाएँ, वो है तीसरी जो रचना पाई जाएगी उसको हम कह देंगे, जिसको हम कहेंगे वैक्यूल या एक तरह से रिक्तिका। तो इसमें क्या होगा कि जब बहुत सारी छोटी-छोटी जो स्रावी वेसिकल्स है, जो स्रावी पुटिकाएं हैं, ये आपस में जुड़कर, आपस में जुड़कर बड़ी पुटिका का निर्माण करती है, जिसे हम क्या कह रहे हैं, वैक्यूल कह रहे हैं। जैसे ये छोटी-छोटी मिल जाती है और एक बड़ी पुटिका का निर्माण करती है, इसको हम कह रहे हैं वैक्यूल। और जब इसके अंदर, इस वैक्यूल के अंदर है पाचक एंजाइम होते हैं, जब इस वैक्यूल में पाचक एंजाइम होते हैं, पाचक एंजाइम भरे होते हैं, तभी इन्हें हम क्या कह देंगे, लाइसोसोम कहते हैं। तो पाचक एंजाइम का मतलब एंजाइम बने होते हैं प्रोटीन के, तो जब इसमें प्रोटीन भरा रहता है और वो एंजाइम का निर्माण कर लेती है, तब हम इसको लाइसोसोम कह देंगे। कहने का मतलब ये है कि लाइसोसोम का निर्माण भी golgy body के द्वारा ही होता है। तो इस तरह से तीन टाइप की इसमें वैक्यूल से देखने को मिलती है। ये तो थी इसकी रचना के बारे में। कुछ विशेष बात कर लेते हैं कि एक इस देखा गया है कोशिका में कि जहाँ पर golgy body पाया जाता है, golgy body कोशिका में जिस स्थान पर होता है या जिस स्थान पर पाया जाता है उस जगह पर जो अन्य कोशिकांग है वो लगभग अनुपस्थित होते हैं।
ये देखा गया है कि golgy body जिस कोशिका में जिस स्थान पर पाया जाता है उस स्थान के आसपास जो अन्य कोशिकांग है वो नहीं पाए जाते हैं, वो उससे दूर हटे हुए रहते हैं। अतः इस स्थान को जोन ऑफ एक्सक्लूजन, एक्सक्लूजन कहते हैं। जोन का मतलब हो गया क्षेत्र, एक्सक्लूजन का मतलब हो गया golgy body को छोड़कर। तो golgy body को छोड़कर जो अन्य कोशिकांग है वो यहाँ पर नहीं पाए जाते। हाँ, कोशिका में अगर golgy body को निरंतर देखा जाए तो ये golgy body है अपनी सर, जो रचना है उसको काफ़ी बदल लेता है। तो इसकी रचना है वो परिवर्तनशील है, इस कारण इसको बहुरूपी कोशिकांग भी कहते हैं, कोशिका का बहुरूपिया। तो हम ये कह सकते हैं कि golgy body, golgy body का आकार बदलता रहता है, बदलता रहता है, अतः इसे बहुरूपिक, बहुरूपी यानी बहुत से रूप ये धारण कर लेता है। कभी इसका आकार है छोटा होता है, कभी बड़ा होता है, या, या इसकी पुटिकाएं चारों ओर इकट्ठी हो जाती है, तो इसकी आकृति एक जैसी नहीं होती है, इसकी आकृति कोशिका में बदलती रहती है। हम जानते हैं कि पादप कोशिका जंतु कोशिका में तो इस golgy body में काफ़ी अंतर है, उसमें एक विस्तृत प्रकार का golgy body पाया जाता है, जबकि हमारे जंतु कोशिका के अंदर एक टाइटली परस्पर जुड़ा हुआ एक लोकलाइज्ड या स्थानिक golgy body पाया जाता है। तो इसका आकार बदलता रहेगा, इस कारण इसका बहुरूपिक या इसको अपन कहते हैं पॉलीमॉर्फिक, पॉलीमॉर्फिक कोशिकांग कहते हैं, कोशिकांग कहते हैं। तो इस आज की इस वीडियो में हमने ये, अ, सर, इसकी संरचनाएं देखी है। एक कोशिका के अंदर अपन देखें तो जो ये golgy body है, ये अब हमने पढ़ने में ये समझ आ गया है कि जो golgy body है एक तरफ तो ई आर से संबंध रखता है और एक तरफ इससे लाइसोसोम से भी संबंध है। तो ये तीनों वर्ड हमने पढ़े हैं कि golgy body ई आर से भी संबंध रखता है और लाइसोसोम से भी संबंध रखता है। तो इस, इसके जो संबंध है, पर इनका जो परस्पर संबंध है उस संबंध को अपन कहते हैं गल प्रणाली, ग्रिल प्रणाली, ये सिस्टम क्या है? तो यहाँ से जी का मतलब तो हो गया golgy body, तो golgy body ईआर व लाइसोसोम के परस्पर संबंध को, परस्पर संबंध को जीईआरएल प्रणाली कहते हैं। तो ये याद रखिएगा, जी का मतलब हो गया golgi body, ईआर का मतलब हो गया एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम और एल का मतलब हो गया लाइसोसोम। तो इस तरह से ये जीईआर प्रणाली निर्मित करते हैं तीनों कोशिकांग मिलकर हमारे कोशिका की। तो इस तरह से आज हमने golgy body की संरचना पढ़ी है और नेक्स्ट वीडियो में अपन केवल गोल्जी काय के जो फंक्शन है, वो कार्य है, महत्वपूर्ण कार्य है, उनकी चर्चा करेंगे।